जैजी नेंदरा, वेलकम टू माई जैइन रेसिपी, मैं गुजी नल, आज मैं बनाओगी बहुत ही टेस्टी पनेल टीटबिट स्टार्टर जो बनाने में बहुत आसान है और जल्दी से बन भी जाता है और एक बार ये स्टार्टर खा लिया तो रेस्टोरन का स्टार्टर ख सबसे पहले आपको मिलेगे पालजसर नें के स्टार्टर बनाने के लिए सबसे पहले हमें ना गी सॉस बनाना ऑठ भी Sos अचनल में डिए को मिडिया के लिरें अगे बाद मिकशे और में टेमाटर के न श्पी सलें Canada को हम चैनली बर्ती जिसे जिनमाटर के चिलके और बीत अलग हो जाएंगे और प्यूरी एकतम स्मूथ मिलेगी देखे चान लिया है और आप देख सकते हो कि टमाटर की प्यूरी बनके रेडी है और यह करीब एक कप जितनी प्यूरी है अब टैंगी सॉस पनाने के लिए पैन में एक टेबल स्पून ओयल देंगे और अलका गरम होन से मिक्स कर देंगे ज्यान रखना है कि बेजल यूज जलने नहीं चेहिए और गैस के फ्लैम स्लोटों मिडियम रखेंगे अब इसमें वन फूर्थ टीस्पून नमक एक टीस्पून चिली फ्लैक्स एक टीस्पून औरेगानो वन एथ टीस्पून काली मिर्श पाउडर और टॉमेटो सॉस घर पर कैसे बनाना है उसके लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अब सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मेडियम फ्लैम पर पकने देंगे जिसे यह सॉस हलका गाड़ा हो जाएगा पर ध्यान रखना है कि चमत से चलाते रहना ह है जिससे सॉस कड़ाय में चिपकेगा नहीं देखे साथ से आठ मिनिट में सॉस बनके रैडी है और कंसिस्टनसी हम इसी तरह रखेंगे क्योंकि यह हलका ठंडा होने के बाद थोड़ा गाड़ा हो जाएगा यहां मैंने डाइसोग्रम पनीर लिया है और पनीर को मैंने इस स्लरी बनाएं गे उसके लिया और मैं यह तैब स्कुन कॉनफ्लोर कमेईदा ढाल देंगे और इसमें 140 पून नमक और वननें थी श्पून काले मिश पावडर ढाल देंगे और ब्चलिकर रखेंगे ए बाद ज्यान का और इस नहीं हो रखने है मेह में तरह मे upset ऐ-समेर बनक वो इसमें एड कर देंगे और स्लरी से कोट कर लेंगे स्टाटर बनाने के लिए हमें ये पनीर को फ्राइ करना है इसलिए हमें स्लरी से कोट करना है फिर फ्राइ करेंगे जिसे पनीर बिखर नहीं जाएगा और खाने में अंदर से सॉफ्ट लगेगा अब हम फ्राइ करेंगे उसकेलए मैंने ironia oil में पहले से ग्रम करने रख दिया था oil हमें medium to high flame पर ग्रम करना है और gas की flame भी medium रखेंगे अब एके पनीर के टुकड़े को oil में डाले डेंगे और medium flame पर fry करेंगे पनीर के टुकड़े ऑल में डालने के बाद 30-40 सेकंड के लिए ऐसे ही रहने देना है फिर हम साइड चेंज करेंगे अब पनीर के टुकड़ों को हम पलड़ पलड़ कर फ्राई कर लेंगे फ्राई करने वक्त पनीर के टुकड़े इस तरह एक दुसरे को चिपक जाते हैं पर ह स्टाटर बनाएंगे उसके लिए पैन में एक टेबल स्पून ओयल डाल देंगे और अलका गरम होने के बाद एक स्पाइसी हरी मिर्ची को इस तरह लंबी कट करके साथे करेंगे और स्टाटर बनाने के लिए इस तरह स्पाइसी मिर्ची का ही यूज करें जिससे स्टाटर क का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अब मिर्ची फ्राई हो जाने के बाद एक मिडियम साइज के कैप्सिकम को मैंने इस तरह बड़े टुपड़ों में कट कर लिया है वो भी एड़ करेंगे और मिडियम टू हाइफ लेंपर साथे करेंगे कैप्सिकम को हमें स्लो फ्लेंपर सौटे नहीं करना है नवी तो कैप्सिकम नरोम हो जाएंगे इसलिए हमें मिडियम टू हाइफ लेंपर ही सौते करना है जिससे कैप्सिकम में हलका क्रच्जी रहेगा अब इसमें वन फूर hasn नमक सेट जाने के बाद जो हमने सॉस बनाया था वह हैड करेंगे और सॉस को भी अच्रेसे मिक्स अलेहसे जाने के बाद जो पनीर के तुपडों को फ्राई किया था वह भी एड़ करेंगे और सीसफे लेंगे और गैस की फ्लेम मेडियम रखेंगे यह स्टार्टर हलका खटा मीठा और थोड़ा स्पाइसी लगता है तो बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है अगर आप ज्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हो तो आप आदी टीस्पून लालमिश पाउडर भी एड़ कर सकते ह देखें अब स्टार्टर बनके तैयार है तो हम सर्विंग प्लेट में साव करेंगे बहुत ही मज़िदार गर्मा गरम जैन पनीर टीटपिट स्टार बनकर रैडी है बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है तो आप भी पनीर टीटपिट स्टार्टर एक बार गर पर ज़रू ट्राय करना बच्चों से लेकर बड़ो को सबको बहुत पसंद आएगा और आपको यह रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए थैंक यू थैंक यू सो मच फर वाचिंग